हम्म, ये तो बहुत सॉलिड है। इसका असली मजा तो बिस्तर पे खीरे के साथ ही आएगा।
तो दोस्तों, आज हम जानेंगे Kooku App की वेब सीरीज chupi nazar episode 2 के बारे में। एपिसोड 1 में हमने देखा कि मिंडी चमन के साथ शादी कर लेती है और सुहागरात के दिन उसे पता चलता है कि चमन को एक बीमारी है, जिस बीमारी की वजह से वो रात को ठीक से नहीं देख सकता। तो मिंडी चमन पर गुस्सा हो जाती है और उससे कहती है कि ये बात तुमने मुझे क्यों नहीं बताई। तो चमन कहता है, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था मिंडी, क्योंकि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, इसलिए ये बात मैंने तुमसे छुपाई। तो मिंडी कहती है कि कोई बात नहीं, तुम रात में नहीं देख सकते तो क्या हुआ, हम सुहागरात मनाएंगे, मैं तुम्हारी मदद करूंगी। और फिर मिंडी और चमन दोनों एक दूसरे के साथ सुहागरात मनाते हैं। चमन देख नहीं पाता, पर मिंडी उसके ऊपर चढ़कर चमन को मजे देती है और इस तरह से चमन और मिंडी की सुहागरात पूरी हो जाती है। अगले दिन सुबह मिंडी के दो सहेलियां मिंडी से पूछते हैं, कल रात में तेरी सुहागरात कैसे रही, तेरे पति ने तुझे मजे दिए कि नहीं? तो मिंडी सहेलियों से कहती है, मेरे पति में बहुत दम है, उसने मुझे खूब मजे दिए। तो सहेलियां कहती है, क्या यार, तू तो बहुत मजे कर रही है, हमारा तो कोई बॉयफ्रेंड तक नहीं है, हमें तो सिर्फ वीडियोस देखकर काम चलाना पड़ता है। फिर उसमें से एक सहेली कहती है कि chupi nazar डॉट कॉम पर एक नई वीडियो आई है और वो अपना मोबाइल ऑन करके वो वीडियो प्ले करती है। तो उस वीडियो में मिंडी और चमन एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए होते हैं। यह देखकर मिंडी दंग रह जाती है और वहां से निकल जाती है और अपने घर जाती है और अपने कमरे में जाकर उस वीडियो को प्ले करती है और वीडियो को गौर से देखती है तो उसका शक पक्का हो जाता है और उसे यकीन हो जाता है कि ये वीडियो मेरे ही घर में शूट किया गया है। तो वो वहां पर कैमरा ढूंढने लग जाती है। तो उसे गमले में एक स्पाई कैम मिलता है और उसका शक पक्का हो जाता है कि ये मेरे ही कमरे में स्पाई कैम लगाया और मेरा वीडियो बनाकर छुपी नज़र डॉट कॉम पर डाला है और मुझे पता है कि ये काम किसका है, यह जरूर उस चिंपैंजी शक्ल वाले उस कस्टमर का है जिसके साथ मैं पैसे के लिए सोती थी। जरूर उसी ने ये वीडियो बनाकर उस होशियार मैनेजर को भेजा होगा जो छुपी नज़र डॉट कॉम का मालिक है। मैंने उसका प्रपोज रिजेक्ट किया, इसलिए उसने ये कांड किया। फिर मिंडी झट से चिंपैंजी शक्ल वाले कस्टमर के पास पहुंच जाती है और उससे कहती है कि मुझे छुपी नज़र डॉट कॉम वाले मालिक का एड्रेस दे, मैं जाकर उस कुत्ते को सबक सिखाती हूँ, और तू भी कितना कमीना है कि तूने मेरे साथ धोखा किया। तो चिंपैंजी शक्ल वाला कहता है, इसी को बिजनेस कहते हैं, तुझे ऑफर दिया, तूने रिजेक्ट किया और मैंने एक्सेप्ट किया और प्रॉफिट कमा लिया। तो मिंडी कहती है, मुझे तू बस एड्रेस दे। तो चिंपैंजी शक्ल वाला कहता है, बिजनेस का एक रूल होता है, बिना कुछ दिए कुछ नहीं मिलता। मिंडी समझ जाती है कि इसको क्या चाहिए। तो मिंडी झट से अपने कपड़े उतार कर चिंपैंजी शक्ल वाले से कहती है कि कर ले तुझे जो करना है और मुझे एड्रेस दे दे। फिर चिंपैंजी शक्ल वाला मिंडी के ऊपर चढ़कर मिंडी को जमकर लेता है और उसे छुपी नजर वाले मालिक का एड्रेस दे देता है। मिंडी गुस्से से छुपी नजर वाले मालिक के पास जाती है और उससे कहती है, तू जल्दी से अभी के अभी मेरे सारे वीडियोस डिलीट कर दे, नहीं तो मैं तेरी जिंदगी बर्बाद कर दूंगी। तो मालिक कहता है, तू किसे धमकी दे रही है? तेरे जैसी दो कौड़ी की लड़की से मैं नहीं डरता, जो पैसे के लिए लोगों के साथ सोती है। ज्यादा बात मत कर, नहीं तो तेरे वीडियो सभी के साथ शेयर कर दूंगा और तेरी जो दो कौड़ी की औकात है ना, वो भी नहीं बचेगी। निकल यहाँ से। तो मिंडी कहती है, अब तू देख मैं क्या करती हूँ, मैं तेरा पूरा करियर बर्बाद कर दूंगी और तेरा बिजनेस चौपट कर दूंगी। और ये कहकर वहां से निकल जाती है और अपने घर में अपने कमरे में आकर अपने बेड पर बैठकर सोचती है और उसे एक आइडिया आता है और वो सोचती है कि मैं अपनी खुद की वेबसाइट बनाती हूँ और अपने खुद के वीडियो शूट करके उस वेबसाइट पर डालती हूँ और chupi nazar डॉट कॉम को कंपटीशन देती हूँ और जैसे ही मेरी वेबसाइट ग्रो करेंगी और छुपी नजर वाले की पूरे वेबसाइट के ऑडियंस मेरे पास आ जाएंगी, ना रहेगा बांस ना बजेगी बंसरी। और वो अपने ही हाथों से अपने घर के गमले में एक स्पाई कैम लगाती है और जब उसका पति चमन आता है तो उसके साथ बहुत मजे करते हुए वीडियो बनाती है। फिर उस वीडियो को अपनी वेबसाइट पर डाल देती है और इसी के साथ एपिसोड 2 खत्म हो जाता है। एपिसोड 3 में दिखाया जाएगा कि उसके बाद क्या होता है। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको chupi nazar episode 2 web series की कहानी? इस वेब सीरीज की फुल वीडियो देखने के लिए आप टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, यूजर आईडी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ऐसे ही स्टोरीज एक्सप्लेनेशन वाली वीडियोस के लिए Subscribe करें चैनल को और वीडियो को Like जरूर कीजिए ताकि हम ऐसे ही स्टोरीज आपके लिए एक्सप्लेन करते रहे। धन्यवाद।